चलिए नमस्कार दोस्तों, आज स्वागत है आप सभी का Layer 3 Education में। और आज मैं आपके बारे में एक क्वेश्चन और यहाँ से आया था, तो यहाँ के आज मैं आपको पर्यावरण के स्थल मंडल, जल मंडल, वायुमंडल मतलब अंतरिक्ष विज्ञान के कुछ क्वेश्चन कराने जा रहा हूँ, 50 क्वेश्चन। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें। फिर इसकी PDF भी आपको दे देंगे। ध्रुव तारा किसे कहा जाता है? पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि ध्रुव तारा किसे कहा जाता है। कल भी यहाँ से क्वेश्चन आए थे और आज भी यहाँ से क्वेश्चन आए, तो मैंने कहा कि आज इसके 50 क्वेश्चन अपन कंप्लीट कर लेते हैं। तो ध्रुव तारा किसे कहा जाता है? तो आप सभी को पता है उत्तरी तारे को हम क्या कहते हैं? उत्तरी तारे को हम ध्रुव तारा कहते हैं। ठीक है, चलिए मकर रेखा, मकर रेखा आप सभी को पता है 23 सही 1/2, 23 सही 1/2 सेल्सियस, ऑप्शन नंबर सी। 10 मिनट में 50 क्वेश्चन करेंगे अपन, ठीक है, परीक्षा की दृष्टि से ये रहने दो। टाइटन, टाइटन किस ग्रह का प्राकृतिक उपग्रह था? टाइटन किस ग्रह का प्राकृतिक उपग्रह था? और कल क्वेश्चन पूछा था मंगल ग्रह के दो उपग्रह कौन कौन से हैं, ठीक है, वो क्वेश्चन पूछा था। आज भी एक क्वेश्चन पूछा था टाइटन किस ग्रह का प्राकृतिक उपग्रह है, तो आप सभी को पता है कि सर टाइटन किसका है? शनि का। ठीक है, चलिए इसके बारे में और देख लेते हैं कि सौर मंडल में शनि आकार में दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है, है ना, दूसरा सबसे बड़ा ग्रह अगर आपसे पूछ ले शनि, शनि के कितने उपग्रह हैं सर? 62 उपग्रह होते हैं शनि के। कितने? 62 उपग्रह हैं शनि के। टाइटन शनि का सबसे बड़ा उपग्रह है, शनि का सबसे बड़ा उपग्रह है टाइटन, और शनि के 62 उपग्रह हैं। शनि के अन्य प्रमुख उपग्रह Minasa, Enceladus, Tethys, Dione, Rhea, Hyperion, Iapetus और फोबे हैं। बुध और शुक्र ग्रहों के कोई भी उपग्रह नहीं है। अगर आपसे पूछ ले कि किस ग्रह के कोई भी उपग्रह नहीं है, तो बुध और शुक्र के कोई भी उपग्रह नहीं है। ठीक है, वरुण के कितने उपग्रह हैं सर? वरुण के 13 उपग्रह हैं, इनमें टिट्रोन व मेरिट प्रमुख है। अगर आपसे पूछ ले कि वरुण के कौन से प्रमुख ग्रह इंपॉर्टेंट है, तो टिटोन व मेरिट जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्रमुख है। सूर्य से निकटतम ग्रह कौन सा है? तो सूर्य के सबसे पास ग्रह होता है बुध। बुध सूर्य के सबसे पास का ग्रह। और सब हमारे सौरमंडल में सूर्य से बढ़ती हुई दूरी के क्रम में ग्रहों की स्थिति इस प्रकार है। पहला आएगा बुध, फिर आएगा आपका शुक्र, फिर आएगा पृथ्वी, फिर आएगा मंगल, फिर आएगा बृहस्पति, फिर आएगा शनि, फिर आएगा अरुण, फिर आएगा वरुण। हमारे सौरमंडल में सूर्य से बढ़ती हुई दूरी बढ़ते क्रम में पहले क्या आएंगे? बुध, फिर शुक्र, फिर पृथ्वी, फिर मंगल, फिर बृहस्पति, फिर शनि, फिर अरुण, फिर वरुण। इस प्रकार बुध जो होता है सूर्य के सबसे नजदीक का ग्रह है। बुध ग्रह सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह भी है। बुध ग्रह सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह भी होता है बुध। ठीक है, चलिए आगे क्वेश्चन। जो भी नया है, कल वाली PDF भी मैंने दे दी थी, जिनको नहीं मिली वो इस नंबर पर मैसेज कर देना। और अंतरिक्ष विज्ञान की 100 क्वेश्चन की PDF भी लेना है तो इसी नंबर पर मैसेज कर देना, आपको फ्री में PDF मिल जाएगी। ठीक है, चलिए दक्षिण गोलार्ध का सबसे लंबा दिन कौन सा होता है? आप सभी को पता है दक्षिण गोलार्ध का सबसे लंबा दिन होता है 22 दिसंबर। 22 दिसंबर को दक्षिणी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन होता है। 22 दिसंबर को दक्षिण गोलार्ध में सबसे लंबा दिन होता है, क्योंकि इस तिथि को सूर्य का प्रकाश जो होता है ना मकर रेखा पर लंबवत पड़ता है। यह घटना मकर संक्रांति कहलाती है। ठीक है, भारत में कृषि को प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्वपूर्ण तत्व कौन सा है? चलिए वृष्टि, वृष्टि होता है। ठीक है, पृथ्वी तल पर उस काल्पनिक रेखा को क्या कहते हैं? Most IMP question. पृथ्वी तल पर उस काल्पनिक रेखा को क्या कहते हैं जो 180 मेरिडियल याम्योत्तर पर खींची गए? तो आप सभी को पता है उसे हम क्या कहेंगे? उसे हम कहेंगे अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा। कौन सी? अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा। जल्दी जल्दी कर लेते हैं ना 50 क्वेश्चन यहाँ। पृथ्वी तल पर 180 डिग्री मेरिडियन याम्योत्तर रेखा जो काल्पनिक रेखा है उसे अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहते हैं। इस रेखा से पृथ्वी को पूर्वी एवं पश्चिमी देशांतर क्षेत्र में बांटा गया है। टूटता तारा मतलब उल्का। उल्का क्या है? आप सभी को पता है कि उल्का जो होता है जो पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते ही आग पकड़ लेता है। आप यूं कहते हो ना कि तारा टूट गया टूट गया, विष मांग लो हमारी विष पूरी हो जाती है। तो टूटता तारा होता है उल्का। उल्का जो पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते ही आगे आग पकड़ लेता है। एक नक्षत्र का रंग किस पर निर्भर करता है? तो आप सभी को पता है, ये सब क्वेश्चन पूछे हुए एग्जाम में। एक नक्षत्र का रंग किस पर निर्भर करता है? तो आप सभी को पता है कि एक नक्षत्र का रंग जो है पृष्ठीय ताप पर निर्भर करता है। किस पर? पृष्ठीय ताप पर निर्भर करता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी का जुड़वा ग्रह, very good most important, Shani, Mangal, Brihaspati या शुक्र। तो पृथ्वी की जुड़वा ग्रह किसे कहते हैं? आप सभी को पता है जुड़वा ग्रह कहते हैं हम शनि को। शनि को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह शुक्र, सॉरी शनि क्या, शुक्र को कहा जाता है। शुक्र, शुक्र है ना, सॉरी सॉरी सॉरी, शुक्र को कहा जाता है पृथ्वी का जुड़वा ग्रह। पृथ्वी का जुड़वा ग्रह शुक्र को कहा जाता है क्योंकि आकार में लगभग पृथ्वी के बराबर है। यह ग्रह सुबह और शाम को आसानी से दिखा जाता है, इसलिए इसे सुबह का तारा और शाम का तारा भी कहते हैं। भोर का तारा आप सभी को पता है शुक्र। यह सौरमंडल का सूर्य से दूसरे नंबर का ग्रह है, इसे पृथ्वी की बहन भी कहते हैं। सूर्य ग्रह के बारे में आपको, शुक्र के बारे में आपको 3 क्वेश्चन है। पृथ्वी का जुड़वा ग्रह शुक्र, इसे सांझ का तारा और भोर का तारा भी कहते हैं। पृथ्वी की बहन भी है शुक्र। ठीक है, दिन और रात होने का क्या कारण है? तो आप सभी को पता है, आपने लगा दिया होगा कि दिन और रात होने का कारण उपरोक्त सभी नहीं। दिन और रात जो होती है ना, पृथ्वी का अपनी धुरी पर घूमना दिन रात होने का प्रमुख कारण है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है 12 नंबर का, दिन और रात होने का प्रमुख एकमात्र कारण पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना 23 से 1/2 है। पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी हुई है, इस कारण दिन एवं रात छोटे बड़े होते हैं। चंद्र ग्रहण कब होता है? जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आती है, चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच आता है, सूर्य पृथ्वी और चंद्रमा के बीच आता है, या पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आता है। तो आप सभी को पता है कि चंद्र ग्रहण तब होता है जब पृथ्वी जो होती है सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाती है। क्या? सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाती हैं, तब जो होता है वो होता है आपका क्या, सूर्य चंद्र ग्रहण। चलिए अगला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है? अगला क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है कि ध्रुव तारा सभी मौसम में स्थिर दिखाई देता है क्यों? ध्रुव तारा सभी मौसम में स्थिर दिखाई देता है क्यों? वेरी वेरी गुड, इसलिए स्थिर दिखाई देता है। आप सभी को पता है कि ध्रुव तारा पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव की अक्ष के ऊपर होता है, इसके कारण आपको ध्रुव तारा सभी मौसम में स्थिर दिखाई देता है। सी वाला पर आ जाएंगे। एक वलय प्रणाली से घिरा हुआ जो अंतरिक्ष में हजारों किलोमीटर तक फैला है, कौन सा है? एक वलय प्रणाली में घिरा हुआ जो अंतरिक्ष में हजारों किलोमीटर तक फैला है वो कौन सा हो जाएगा? तो आप सभी को पता है 14 नंबर का क्वेश्चन बी, शनि। कौन सा हो जाएगा? शनि जो है एक वलय प्रणाली में घिरा हुआ जो अंतरिक्ष में हजारों किलोमीटर तक फैला है। अगला क्वेश्चन, तारों का वर्ण निम्नलिखित में किसका सूचक है? तारों का वर्ण जो होता है वो ताप का सूचक होता है। अगला क्वेश्चन, घटक के बीच गुरुत्वाकर्षण द्वारा भारी मात्रा में एक साथ एकत्र हुए तारे, धूल और गैस को हम क्या कहते हैं? आकाश गंगा कहते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, आकाश गंगा हमारी गैलेक्सी को कहते हैं जिसमें पृथ्वी और हमारा सौरमंडल स्थित है। एक वैज्ञानिक भाषा में आकाश गंगा को परिभाषित करने पर यह कहा जाता है कि यह तारों का समूह है जो गुरुत्वाकर्षण बल के कारण एक दूसरे से बटी हुई है। अगला क्वेश्चन पर आ जाते हैं जल्दी से जल्दी। हमारा सौरमंडल का सबसे निकटतम तारा, हमारे सौरमंडल का सबसे निकटतम तारा कौन सा हो जाएगा? अल्फा, बीटा, प्रॉक्सिमा या बर्नार्ड? तो आप सभी को पता है कि सर हमारे सौरमंडल का सबसे निकटतम तारा प्रॉक्सिमा सेंचुरी होता है। क्या होता है? प्रॉक्सिमा सेंचुरी होगा। Very very good. अगला क्वेश्चन है, तारामंडल सप्तऋषि को पश्चिम निवासी किस नाम से जानते हैं? तारामंडल में सप्तऋषि को पश्चिम दिशा में किस नाम से जाना जाता है? तो उसे हम जानते हैं बिग डिम्पर के नाम से जानते हैं क्या? Very good. तारामंडल सप्तऋषि को पश्चिम निवासी, पश्चिम में रहने वाले निवासी बिग डिम्पर के नाम से जानते हैं सप्तऋषि को। सौरमंडल के बाहर साइरस नामक चमकीले तारे को आप क्या कहते हो? सौरमंडल के बाहर जो साइरस का जो तारा रहता है, चमकीला तारा, उसे आप क्या कहते हो? तो उसे हम कहते हैं डॉग स्टार। क्या कहते हैं? डॉग स्टार कहते हैं। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। सूर्य की सबसे बाहरी परत क्या कहलाती है? सर सूर्य की सबसे बाहरी परत कोरोना कहलाती है। कोरोना अभी चल रहा है तो पूछ भी सकता है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, अभी कोरोना चल रहा है ना, तो सूर्य की सबसे बाहरी परत को हम क्या कहते हैं? सूर्य की सबसे बाहरी परत कोरोना कहलाती है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, सूर्य के सबसे ऊपरी परत, तो ऊपरी परत तो आप सभी को पता है कि सर ऊपरी परत को भी कोरोना किरीट कहते हैं। कोरोना मतलब किरीट, सूर्य के सबसे ऊपरी परत को कोरोना कहते हैं, किरीट। सौर ऊर्जा किसके द्वारा उत्पन्न होती है? सौर ऊर्जा आपके संलयन प्रक्रिया के द्वारा उत्पन्न होती है भाई।
अगला क्वेश्चन, सूर्य के चमकीले भाग को क्या कहते हैं? सूर्य के चमकीले भाग को फोटोस्फीयर कहते हैं सर। क्या कहते हैं? सूर्य के चमकीले भाग को फोटोस्फीयर कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन जल्दी से जल्दी कर लेते हैं। सूर्य का प्रकाश, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में आप सभी को पता है 8 मिनट लेता है, 8 मिनट। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में 8 मिनट लेता है। चलिए Samvida varg 3 mptet के लिए आपको 149 में 10,000 ऑब्जेक्ट क्वेश्चन मिल रहे हैं, तो जिनको परचेस करना है कर सकते हैं। इसमें क्या क्या मिलेगा? इसमें आपके व्यापम के सारे ओल्ड पेपर रहेंगे, 15 मोस्ट प्रैक्टिस सेट रहेंगे, 2011 का ओल्ड पेपर रहेगा और 1-1 हज़ार क्वेश्चन पांचों सब्जेक्ट के मिलेंगे। तो ये मात्र मिल रहे हैं आपको 149 में। तो जिनको लेना है ले सकते हैं, जिनको डेमो देखना है देख सकते हैं। यहाँ से अभी तक क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं इस PDF में से अधिकतर बहुत बार, ठीक है। तो आज भी अच्छे क्वेश्चन पूछे इसमें से, तो अगर किसी को लेना है तो ले सकते हैं 149। इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं, डेमो देखना है तो बता सकते हैं सर डेमो दिखा दो, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन। और आज शाम को फिर आपकी 100 क्वेश्चन की और एक और क्लास रहेगी आपको, एक और जो चैनल है उस पर, या इसी कहीं पे भी हो सकती है आप, है ना। व्हाट्सअप पर मैसेज कर देना कि सर फ्री क्लास में ऐड कर दो और PDF भी दे दो फ्री वाली। और जिनको 149 वाली लेना है वो लिख देना डेमो दिखाओ सर, ठीक है। डेमो जरूर देखें। बुध सूर्य से ग्रह में कौन से स्थान पर है? आप अभी अभी बताया, ए पहले स्थान पे। बुध सूर्य से पहला स्थान है। बुध सूर्य का सबसे निकटतम तथा सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है। ये 88 दिन में सूर्य की परिक्रमा पूरी करता है। अभी मैंने सीरियल वाइज बताई थी सभी को, ठीक है। चलिए, सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? सबसे गर्म ग्रह, मुझे पता था आप कहोगे कि सर सबसे गर्म ग्रह तो बुध है, क्योंकि सूर्य के सबसे पास का ग्रह है बुध, तो ये गर्म नहीं है। सबसे गर्म ग्रह होता है शुक्र। सूर्य के सबसे पास, दो क्वेश्चन है, सूर्य के सबसे पास का ग्रह है बुध और सबसे गर्म ग्रह है शुक्र। ये दो क्वेश्चन डाउट क्लियर कर देता हूं मैं आपके यहाँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हमारे सौरमंडल का ग्रह गर्म ग्रह शुक्र है। इसका औसत सतह तापमान 735 डिग्री केल्विन है। शुक्र का वायुमंडल कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड के घने बादलों के कारण सौरमंडल का सबसे शक्तिशाली ग्रीन हाउस प्रभाव उत्पन्न होता है। चलिए, निम्न में से कौन सा ग्रह सबसे गर्म है? अभी बताया है मैंने, शुक्र ग्रह सबसे गर्म है भाई। आकार के अनुसार शुक्र का हमारे सौरमंडल में क्रमांक अभी बताया मैंने, क्रमांक 29 नंबर का क्वेश्चन बताइए। देखो अभी क्रमांक बताए थे मैंने आपको, कौन से नंबर पे था, क्रमांक भी देखना पड़ेगा, बिल्कुल सही। तो आकार के अनुसार सौरमंडल में ग्रहों का अवरोही क्रम बृहस्पति आएगा, शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल, बुध। तो 1 2 3 4 5 6 आकार के अनुसार आपके छठे नंबर पर आ रहा है भाई, 6 बी वाला आ जाएगा, बिल्कुल सही, बी वाला, ठीक है। वो मैंने बताया था आपको, ये बढ़ते क्रम और ये है घटते क्रम, आकार के अनुसार घटते क्रम और वो होता है बढ़ते क्रम, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, शुक्र सूर्य से ग्रह है, सूर्य से कौन से नंबर का ग्रह है? 30वें नंबर का क्वेश्चन। चलिए बताइए भाई, 30 नंबर का कि सर दूसरे नंबर का ग्रह है, ठीक है। चलिए सूर्य, शुक्र सूर्य से निकटतम दूसरा ग्रह, चंद्रमा के बाद ये रात्रि के समय आकाश में देखने वाला सबसे चमकीला ग्रह है। इसे भोर का तारा तथा पृथ्वी की बहन के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, वेरी गुड। चलिए कुछ विशेष, सबसे गर्म ग्रह, देखो यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे। सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? सर शुक्र है। सबसे ठंडा सर वरुण है। सबसे बड़ा सर बृहस्पति है। सबसे छोटा बुध है। सबसे घनत्व वाला पृथ्वी है। सूर्य के निकटतम ग्रह बुध है, है ना। पृथ्वी के निकट ग्रह, सूर्य के निकटतम ग्रह बुध, पृथ्वी के शुक्र, सबसे चमकीला शुक्र, नीला ग्रह पृथ्वी, लाल ग्रह मंगल, भोर का तारा शुक्र, सांझ का तारा शुक्र, सबसे ज़्यादा उपग्रह बृहस्पति के और दूसरे नंबर पर शनि के, ठीक है। शनि के 62, बृहस्पति के 68, ठीक है। ये सब याद रखना है आपको। इनमें से किस ग्रह का कोई भी उपग्रह नहीं होता? ये मैंने अभी बताया था, बी शुक्र का कोई भी उपग्रह नहीं होता है। आज एक क्वेश्चन पूछा था किसके कोई भी उपग्रह नहीं होते हैं, तो शुक्र का कोई भी उपग्रह नहीं होता है। पृथ्वी सूर्य से तीसरे स्थान पर है भाई। चलिए, पृथ्वी की परिधि लगभग कितनी होती है? सर पृथ्वी की परिधि होती है ऑप्शन ए। चलिए जल्दी से जल्दी क्वेश्चन करने, समय कम है। पृथ्वी अपनी धुरी के चारों तरफ किस दिशा में घूमता है? किस दिशा में? अगर वीडियो पसंद आता है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जितने ज़्यादा शेयर करोगे उतने ज़्यादा अपन वीडियो बनाते रहेंगे फास्ट स्पीड में, ठीक है। पृथ्वी अपनी धुरी के चारों ओर किस दिशा में घूमता है? तो पश्चिम से पूर्व की ओर घूमता है। कब? पश्चिम से पूर्व की ओर। 35 पर आ गए हैं। पृथ्वी को किस नाम से जाना जाता है? हरा ग्रह। पृथ्वी को हरा ग्रह के नाम से जाना जाता है। जितने ज़्यादा शेयर करोगे, लाइक सब्सक्राइब कराओगे, है ना, जितने व्यू होंगे ना उस हिसाब से डेली आपके 50 क्वेश्चन मिलते रहेंगे। सूर्य, पहले मैंने पूछा था चंद्र ग्रहण, अब पूछा है सूर्य ग्रहण। तो सर सूर्य ग्रहण तो जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच में होता है तब सूर्य ग्रहण होगा। ऑप्शन हम सी पर बिल्कुल बिल्कुल चले जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी की सबसे ऊपरी कठोर सतह कौन सी होती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट, लिख के ले लेना, एग्जाम में जरूर पूछेगा। पृथ्वी की सबसे ऊपरी कठोर सतह तो वो हो जाती है लिथोस्फीयर। इसके कितने क्वेश्चन है? इसके 180 क्वेश्चन है, तो 50 क्वेश्चन मैं अभी करा रहा हूँ और 50 क्वेश्चन और मैं आज रात में करवा दूंगा, ठीक है। तो जिनको ऐड होना है ऐड हो जाना।
क्योंकि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन बन रहे हैं। अभी पर्यावरण ही टफ लग रहा है सभी को, तो पर्यावरण को छोड़े नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करें। पृथ्वी की परपट्टी का आधा भाग किस खनिज से बना है? तो फेल्डस्पेयर से बना है। पृथ्वी की परपट्टी ठोस पृथ्वी का सबसे बाहरी भाग है। सूर्य और पृथ्वी की मध्यम दूरी सन्निकट जो होती है वो 14 करोड़ 96 लाख किलोमीटर होती है। सूर्य से पृथ्वी की मध्यमान दूरी, सूर्य से पृथ्वी की 14 करोड़ 96 लाख किलोमीटर, बाप रे बाप। आकार के, इसलिए तो पृथ्वी पर प्रकाश आते आते 8 मिनट लग जाते हैं। आकार के संदर्भ में मंगल का हमारे सौर मंडल में कौन सा स्थान है? सर छठे नंबर का स्थान है। आकार के संदर्भ में मंगल ग्रह का सौर मंडल में 6वां स्थान है, छठा। निम्नलिखित में से कौन सा एक बोना ग्रह नहीं है? तो मंगल को बोना ग्रह नहीं है, जबकि प्लेटो, चेरान, सरेस इत्यादि बोने ग्रह हैं। मंगल के अलावा बुध, शुक्र, पृथ्वी, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण परंपरागत ग्रह हैं। बामन या बोना ग्रह अपनी कक्षा 5AB में सूर्य की परिक्रमा करते हैं। इसके पास अपने गुरुत्वाकर्षण को बनाए रखने के लिए इतना द्रव्यमान होता है। तो कौन सा ग्रह बोना नहीं है? तो मंगल बोना नहीं है, मेकमैन है, प्लूटो है, एरिस है। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी को किस नाम से जाना जाता है? ये तो देख लेना। अरे चलिए 41, एक मिनट देख लेते हैं। 41 डबल आ गया क्या? 41 है ना अभी तो। कौन सा ग्रह लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है? अभी बताएं, मंगल ग्रह को हम लाल ग्रह के नाम से जानते हैं। इनमें से सबसे छोटा ग्रह कौन सा है भाई? सबसे छोटा ग्रह मंगल ग्रह है, सबसे छोटा अभी बताया मैंने वन लाइन फैक्ट में। चलिए भाई, आकार के अनुसार ग्रहों का अवरोही क्रम बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल, बुध, और द्रव्यमान के अनुसार बृहस्पति, शनि, वरुण, अरुण, पृथ्वी, शुक्र, मंगल, बुध। इन दोनों को क्वेश्चन देखकर बताना क्या पूछ रहा है, वो आकार के अनुसार पूछ रहा है कि द्रव्यमान के अनुसार, ठीक है, उसके हिसाब से ग्रहों के क्रमांक लगाना। किस ग्रह के सबसे ज़्यादा उपग्रह हैं? तो सर बृहस्पति के सबसे ज़्यादा उपग्रह हैं। घुमा फिरा कर कुछ भी पूछ सकता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक आंतरिक ग्रह नहीं है? आंतरिक ग्रह कौन सा नहीं है? तो वेरी गुड बी, शनि एक आंतरिक ग्रह नहीं है। चलिए और क्वेश्चन है, अभी तो 5 क्वेश्चन और 50 क्वेश्चन हो गए कि आकार के संदर्भ में शनि का हमारे सौर मंडल में कौन सा स्थान है? दूसरे नंबर का आकार के अनुसार, ठीक है, अभी अधिकतर आकार के अनुसार पूछ रहा है, अगर द्रव्यमान के अनुसार पूछे तो आपको बताना है, ठीक है, मैंने दोनों बता दिया, आकार और द्रव्यमान। सबसे ठंडा ग्रह, वेरी गुड, वरुण। नेपच्यून हमारे सौर मंडल में सूर्य के 8वें ग्रह हैं। व्यास के आधार पर सौर मंडल में चौथा और द्रव्यमान के आधार पर तीसरा सबसे बड़ा ग्रह है। इसकी खोज 1846 ईस्वी में जहान गोले ने की थी। हरे रंग का यह ग्रह पृथ्वी के द्रव्यमान का 17 गुना तथा सूर्य से पृथ्वी की दूरी का लगभग 30 गुना है। सूर्य से अधिक दूरी पर होने के कारण यह सबसे ठंडा ग्रह है। कौन सा? वरुण। और इसकी इसकी खोज 1846 में जहान ग्वाले ने की थी। चलिए अगला क्वेश्चन है, यूरेनस सूर्य के 7वें नंबर का ग्रह है भाई। किस ग्रह को एक बोना ग्रह कहकर भी संबोधित करते हैं? अभी बताया प्लूटो को बोना ग्रह कहकर ही संबोधित करते हैं। इसके डिटेल देख लेते हैं कि सर प्लूटो की खोज मतलब यम 1930 ईस्वी में क्लाइड टोबियो ने की थी। प्लूटो को सौरमंडल का 9वां और सबसे छोटा ग्रह माना जाता है। 14 अगस्त को 2006 से प्लूटो का ग्रह का दर्जा छीन लिया गया था। प्लूटो अपनी कक्ष वरुण के कक्षा से ओवरलैप करती है। निम्नलिखित में से कौन सी रेखा भारत के लगभग आधे हिस्से में होकर गुजरती है? कर्क रेखा। कर्क रेखा मध्य प्रदेश के कितने जिलों से होकर गुजरती है? तो कर्क रेखा मध्य प्रदेश के 14 जिलों से होकर गुजरती है, ये तो सभी को पता है ना, ठीक है। भारत के लगभग आधे हिस्से से तो कर्क रेखा उत्तरी गोलार्ध में भूमध्य रेखा के समांतर 23 डिग्री 30 पर खींची गई ग्लोबल से पश्चिम से पूर्व खींची गई काल्पनिक रेखा है। यह भारत के लगभग बीच में से होकर गुजरती है। भारत में कर्क रेखा 8 राज्य गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, पंजाब से होकर गुजरती है। भारत में 8 राज्य और मध्य प्रदेश में 14 जिले, ठीक है। चलिए ये mptet के अगर किसी को लेना है तो ले सकते हैं, मात्र 149 ऑफर चल रहा है। पहले 300 की थी तो अभी 149 में चल रहा है, जिसमें आपको सारे क्वेश्चन मिलेंगे। ये सब आपको PDF format में मिलेंगे। व्हाट्सएप पर जैसे आप बताते हो कि सर डेमो देखना है, डेमो देखने के बाद अगर लेना है तो सभी व्हाट्सएप पर मिल जाएंगे, विथ आंसर भी रहेंगे ना आंसर। तो जिनको लेना है ले सकते हैं और हमसे जुड़ना चाहते हैं तो इस नंबर पर मैसेज करके जुड़ सकते हैं। 50 क्वेश्चन हमने कर लिए हैं आज।